हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आईओसी ट्यूटोरियल में। और आज वीडियो सीरीज में स्टार्ट कर रहे हैं आईएसओ 22000 2018 वर्जन, जिसमें कि पहला ही क्लॉज लेंगे। उस क्लॉज नंबर 1 में डिस्कशन होगा केवल स्कोप के ऊपर। आज केवल स्कोप के बारे में बात करनी है, तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो सीरीज में सारे क्लॉज को कवर किया जाएगा। आईएसओ 22000 मॉड्यूल में जितने भी क्लॉजेज हैं और उनको बारीकी से समझते हैं। स्कोप क्या है? बेसिकली स्कोप अपने आप में काफ़ी बड़ी, बहुत ज़्यादा वेटेज रखता है, जो कि कार्य क्षेत्र इसको हिंदी में अगर कहें तो। और कार्य क्षेत्र में अगर आप काम करते हैं तो उसमें आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि आप किस सिस्टम के लिए काम कर रहे हैं, आप किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर रहे हैं, आपके प्रोसीजर्स क्या हैं और आपकी पॉलिसी क्या है। जब इन मेन बातों को आप याद रखेंगे, इनको लेके काम करेंगे, तो आगे इसमें छह पॉइंटों में डिफाइन किया गया है कि स्कोप की और क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि आपको आनी चाहिए, आपको समझ आना चाहिए और आपको उस तरह से काम करना है। तो जैसे कि स्कोप के बारे में बताया था हमने, this document specifies requirements for a food safety management system. ये डॉक्यूमेंट है, बेसिकली एक डॉक्यूमेंट ही है, जो स्कोप है एक डॉक्यूमेंट है, और उसको किस तरीके से आप इस्तेमाल करते हो, उसमें आप स्पेसिफाई करते हो रिक्वायरमेंट्स को कि हमारी रिक्वायरमेंट्स क्या-क्या हैं। अगर आप रिक्वायरमेंट्स की अगर बात करेंगे तो आपको बहुत आसान चीज लगेगी कि ये केवल नीड की जरूरत क्या है और एक्सपेक्टेशन क्या है। ये नीड और आपकी एक्सपेक्टेशन की बात करेगा। नीड होगी, आपके ऑर्गेनाइजेशन को नीड होगी। एक्सपेक्ट कौन करेगा? आपका कंज्यूमर आपसे एक्सपेक्ट करेगा। तो बड़ा ही क्लियर वर्ड इन्होंने बोला, this document specifies requirements for a food safety management system. दोनों बातें आ गई। आपको FOOD SAFTY मैनेजमेंट सिस्टम चलाने के लिए टू एनेबल, मतलब अपने ऑर्गेनाइजेशन में एनेबल करने के लिए, लागू करने के लिए आपके पास में रिक्वायरमेंट को स्पेसिफाई करना पड़ेगा। फोकस दिया गया है कि आपको आपकी रिक्वायरमेंट को स्पेसिफाई करना पड़ेगा। आपकी वो विशिष्ट रिक्वायरमेंट होंगी जिनको कि आप यहाँ पे बताएंगे या उनका उल्लेख करेंगे। और क्या कहा इन्होंने, that is directly और indirectly involve in the food chain, मतलब या तो वो प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से आपकी फूड चेन में इन्वॉल्व हैं। अब फूड चेन को भी समझेंगे अच्छी तरीके से कि फूड चेन कैसे आपके ऑर्गेनाइजेशन को सिस्टमेटिक व्यू को समझने के लिए जरूरी है। फूड चेन केवल आपकी कंपनी की या आपके ऑर्गेनाइजेशन की बात नहीं होगी, उससे जुड़े और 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 जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उन सब की यहाँ पे बात होगी। जैसे कि इसके ए पार्ट में बोला है to plan, implement, operate, maintain and update. अब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर स्कोप अपना बनाता है, अपने स्कोप में चीजों को लिखता है, तो सबसे पहले आप क्या करिए, डॉक्यूमेंट में तो लिखिए, लेकिन क्या करिए, प्लान करिए। किसी भी काम करने को करने के लिए प्लान करिए। जो आपने प्लान किया है फिर उसको इम्प्लीमेंट कीजिए। इम्प्लीमेंट करने के बाद आप उसको ऑपरेट करिए, मतलब कि उसको आप फंक्शनल बनाइए, वो फंक्शनिंग होना चाहिए। अब अगर वो फंक्शनिंग होने लगा तो आप उसको मेंटेन करिए, लगातार करिए, करते रहिए इसको, और अपडेट भी करिए। टाइम टाइम पे जो रूल और रेगुलेशंस में परिवर्तन, चेंजेस आते हैं, उसके हिसाब से अपने सिस्टम को भी अपडेट करिए। A FSMS providing products and services that are safe in accordance with their intended use. मतलब स्कोप में ये बात क्लियर है कि आपको प्लान, इंप्लीमेंट, ऑपरेट, मेंटेन और अपडेट करना है FOOD Safety मैनेजमेंट सिस्टम को। किसके लिए? उसके इंटेंडेड पर्पज को सॉल्व करने के लिए। तो ये बात ध्यान रखनी है इसमें। बी पॉइंट में क्या बताया इन्होंने, to demonstrate compliance with applicable statutory and regulatory food safety requirement. मतलब जो भी कंप्लायंस है उनको डेमोन्स्ट्रेट करिए जो कि एप्लीकेबल स्टेचुटरी रिक्वायरमेंट हो। कुछ नियामक और कुछ संवैधानिक, ये दो प्रकार के रिक्वायरमेंट्स होती हैं और उनको आपके ऑर्गेनाइजेशन में कंप्लायंस के रूप में इंप्लीमेंट करना आवश्यक होता है। सी पार्ट में इन्होंने क्या बोला है, to evaluate and assess mutually agreed customer food safety requirement. अब यहाँ पे एक और बात आ गई कि जो आपके म्यूचुअली, पारस्परिक रूप से जो आपके एग्रीड कस्टमर हैं, जो आपके स्टेक होल्डर्स हैं, उनको भी बताइए FOOD Safety रिक्वायरमेंट के बारे में, उनको भी एसेस करिए और ये सारी चीजें एक तरह से कंफर्म होनी चाहिए दोनों एंड पे। डी पॉइंट में इन्होंने क्या बोला है, to effectively communicate food safety issues. अगर आप ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं तो आपको प्रभावी ढंग से कम्युनिकेट करना है। आगे हम बताएंगे किस तरीके से वो कम्युनिकेशन आप कर सकते हैं।
किसको करना है कम्युनिकेट FOOD SAFETY इश्यूज को, जो इंटरेस्टेड पार्टीज हैं उनको। अब यहाँ पे एक और टर्मिनोलॉजी आ गई, इंटरेस्टेड पार्टी। एक टर्मिनोलॉजी यहाँ पे क्या थी, food safety requirement, basically requirement थी। इसको भी समझेंगे। ई पार्ट में to ensure that the organisation conforms to its stated food safety policy. अब यहाँ पे आपको ये सुनिश्चित करना है कि आपकी बनाई हुई, जो आपने बनाई है, आपने मानी है FOOD SAFETY पॉलिसी, उसको भी आपको सुनिश्चित करना है कि वो ऑर्गेनाइजेशन में कंफर्म है कि नहीं है, या उसमें कोई समस्या तो नहीं है। एफ पॉइंट में to demonstrate conformity to relevant interested parties, जो आपकी रिलेवेंट इंटरेस्टेड पार्टीज हैं, ऊपर भी चर्चा हो चुकी है उसकी, जो रिलेवेंट इंटरेस्टेड पार्टीज हैं उनको भी आप बताइए किसके बारे में, आपके FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में। और लास्ट में टू सीक सर्टिफिकेशन और रजिस्ट्रेशन, मतलब आपको ऐसी इच्छा होनी चाहिए कि आपको सर्टिफिकेशन लेना है या FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम का रजिस्ट्रेशन करवाना है किसी एक्सटर्नल बॉडी से। एक्सटर्नल बॉडी हो सकती है जिससे कि आप आईएसओ 22000 का सर्टिफिकेट लेंगे या उसके लिए आप अप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको ये कंफर्म करना है कि आप ये सिस्टम चला रहे हैं, आप इसके हिसाब से काम कर रहे हैं। या तो आप सेल्फ असेसमेंट भी कर सकते हैं, सेल्फ डिक्लेरेशन भी कर सकते हैं, इन सारे कंप्लायंस को एप्लीकेबल करा के, इन सारी बातों को एप्लीकेबल करा के ये डॉक्यूमेंट बना के रख सकते हैं, सिस्टम को चला सकते हैं। और फिर चाहें तो आप किसी से नहीं, आप एफएसएसएआई से ही अपने सिस्टम को वेरीफाई करा सकते हैं। तो अब इन A B C D E F G point को बारी-बारी से समझते हैं। पहला, to plan, implement, operate, maintain and update food safety management system. देखिए, अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए, फैक्ट्री को बनाने के लिए एक लैंड की आवश्यकता होगी, उसमें और बहुत सारे रिसोर्सेज की आवश्यकता होगी। तो जितने भी सारे रिसोर्सेज उस फैक्ट्री को बनने से पहले लगेंगे और जितने रिसोर्सेज फैक्ट्री को बनने के बाद लगेंगे, उन सब में आपको क्या जरूरी होगा? उनमें आपको जरूरी होगा प्लान करना, इफेक्टिव प्लान। और प्लान करने के बाद में जो आपने प्लान किया उसको एग्जीक्यूट करना होगा।
तभी तो बात आगे बनेगी। जब आप प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे तो धीरे धीरे से वो सिस्टम इंप्लीमेंट की तरफ जाएगा, वो चीजें लागू होने लग जाएंगी। और जब आप चीजों को इंप्लीमेंट करेंगे तो आप उसको क्या कर रहे होंगे, आप उसको ऑपरेट कर रहे होंगे। मतलब वो चीजें अब ऑपरेशनल हो जाएंगी, फंक्शनिंग हो जाएंगी। और जब फंक्शनिंग हो जाएंगी मतलब चलने लगेगी। पहले प्लान किया, फिर इंप्लीमेंट किया, फिर उसको चलाया और फिर उसको लगातार चलाते रहे। मतलब कि आपने एक सिस्टम को बनाया और बनाने के बाद अगर आप इसको ऐसे समझें, P D C A, plan किया, उसके बाद किया, फिर चेक किया। अब चेक किया मतलब कि आप ऑपरेट कर रहे हैं, और लगातार एक्ट किया मतलब आप उसको आप मेंटेन कर रहे हैं। तो ये काम आपको लगातार करते रहना है। जब आप इसको लगातार करते रहेंगे तो आप FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम जो कि आपने बनाया है उसका आप फाइनली इंटेंडेड पर्पस सॉल्व कर लेंगे। ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां पे भी बड़े अच्छी तरीके से इस टर्म को लिखा गया है। क्या लिखा है? Update a FSMS providing providing products and services that are safe in accordance with their intended use. मतलब कि आपको ये जानना पड़ेगा कि आप किसके लिए ये प्रोडक्ट बना रहे हैं। सपोज कीजिए आपका कोई भी एक्स वाई जेड प्रोडक्ट है, तो प्रोडक्ट आप किसके लिए बना रहे हैं? कस्टमर के लिए बना रहे हैं? क्या आपको केवल उसको सेल करना है? नहीं, मेन आपको क्या करना है, कंज्यूमर के लिए बनाना है। आप कंज्यूमर के लिए ही बना रहे हैं। और अगर ये फूड आइटम है तो ये इसकी खपत होगी। जब फूड आइटम है उसकी खपत होगी, उसको खाया जाएगा। कंज्यूमर आपसे क्या डिमांड करता है? कंज्यूमर की क्या डिमांड है? कंज्यूमर की डिमांड है जिस अमाउंट में, जिस क्वालिटी के साथ में जो आप क्वांटिटी उसको दे रहे हैं और वो एक आपको अमाउंट पे कर रहा है, उसके हिसाब से उसको एक सेफ और एक होलसम प्रोडक्ट मिलना चाहिए।
मतलब जिस पर्पस के लिए उसने उसको खरीदा है वो फुलफिल करना चाहिए। ये एक बात हो गई। दूसरी बात जो कि इंटेंडेड यूज में निहित है, छिपी हुई है, वो ये है कि उसने प्रोडक्ट को खरीदा, खाने के लिए खरीदा। अब खाने के लिए खरीदा, लेकिन अगर उसमें कोई कंप्लेन वाली बात हुई, सपोज कीजिए उसमें कोई आलपिन, छोटी सी आलपिन, या कोई फॉरेन मैटर, या कि स्टोन का पार्टिकल, या कोई प्लास्टिक का पार्टिकल अगर मिल जाता है, तो वो तो उसने परचेज नहीं किया था, ये तो आपने उसको दिया। ये सारे चीजें क्या हैं? ये है कंप्लेन। कस्टमर का इंटेंडेड पर्पस क्या था कि उसको सेफ और होलसम प्रोडक्ट मिले, प्लस उसको ये प्रोडक्ट खाने के बाद कोई समस्या ना हो, मतलब कि वो बीमार ना पड़े या उसको कोई बीमारी ना हो जाए इसके कारण से। तब आपको अब ये समझना होगा कि आपको ये जो प्लान, इंप्लीमेंट, ऑपरेट, मेंटेन करना है FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम, इस बात को ध्यान में रख के करना है कि कस्टमर, कंज्यूमर हमारे प्रोडक्ट को खाए, उसको टेस्टी लगे, उसको अच्छा लगे और उसको कोई समस्या का सामना भी ना करना पड़े। इस तरीके से हम बता पाएंगे, कह पाएंगे कि हाँ, हमने स्कोप के ए पार्ट में इन कंप्लायंस को, इन बातों को ध्यान में रखा है और तभी ये हमारा सिस्टम आगे चल सकता है। दूसरे पार्ट में जिसको कि हम बी से समझेंगे, उसको क्या कहना है कि to demonstrate compliance with the applicable statutory and regulatory requirement, statutory and regulatory FOOD SAFETY requirement. देखिए, FOOD SAFETY के लिए ही ये दोनों रिक्वायरमेंट हैं। अब अगर दोनों रिक्वायरमेंट आप एप्लीकेबल, जब कोई ऑर्गेनाइजेशन आप चलाते हैं तो उसमें आपको लॉज, कानून, नियम ये सब मानने पड़ते हैं और अगर आप ना माने तो आपसे फोर्सफुली मनवाए जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो एक सिस्टम का पार्ट है। अगर आप एक फूड फैक्ट्री चला रहे हैं तो उसमें आपको स्टेचुटरी रिक्वायरमेंट माननी पड़ेंगी और आपको रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट भी माननी पड़ेंगी।
रेगुलेटरी मतलब नियामक, जो किसी वैज्ञानिक सिस्टम से अडॉप्ट करके आगे बढ़ाई गई हैं। जैसे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, अगर आपकी फैक्ट्री में पॉल्यूशन का एमिशन CO2 का, कार्बन मोनोऑक्साइड का, इनका एमिशन ज़्यादा होता है <clears throat> तो आपको क्या सामना करना पड़ेगा? नॉन कन्फर्मिटी का सामना करना पड़ेगा। किसकी नॉन कन्फर्मिटी होगी? वो वो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की होगी, क्योंकि आपका एयर का जो <clears throat> उत्सर्जन है वो गलत है या नियमों के विपरीत है। या फिर अगर आप इसमें वाटर पॉल्यूशन की अगर बात करें तो आपको ईटीपी का जो वेस्टेज वाटर है उसको कंट्रोल में रखना होगा। अगर आप उसको कंट्रोल में नहीं रखेंगे तो आप नॉन कन्फर्मिटी का सामना करेंगे। तो कहने का मतलब ये रेगुलेटरी कंप्लायंस आपको समय समय पे फुलफिल करते रहने पड़ेंगे, इनकी ऑडिट भी करानी पड़ेगी, इनको रिव्यू भी करना पड़ेगा और अल्टीमेटली इनको मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आप इन चीजों को मेंटेन नहीं करेंगे तो आप अपने स्कोप को अच्छी तरीके से फुलफिल नहीं कर पाएंगे और उनकी रिक्वायरमेंट में आप खरे नहीं उतरेंगे। दूसरी तरफ बात होती है स्टेचुटरी रिक्वायरमेंट की। स्टेचुटरी रिक्वायरमेंट मतलब वैधानिक रिक्वायरमेंट जो किसी अध्यादेश के थ्रू या फिर रेगुलेशन के थ्रू पारित होती हैं, जैसे कि FOOD SAFETY एक्ट। अब FOOD SAFETY एक्ट आया था 2006 में, उसके बाद इसको रेगुलेशन बना दिया गया 2011 में। लेकिन क्या है, ये पास हुआ और पास होने के बाद में इसको एक मिनिस्ट्री के अंतर्गत ले लिया गया, गवर्नमेंट ने अपने अंडर लिया, जैसे कि ministry of health and family welfare, उसमें आ गया। तो अब एफएसएसएआई जो है ये एक ऑटोनोमस बॉडी है, स्वायत्त है। तो यहां से आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हमारे ऑर्गेनाइजेशन में स्टेचुटरी और रेगुलेटरी FOOD SAFETY की जो रिक्वायरमेंट है, जो कंप्लायंस है, उनको हमको फुलफिल करना पड़ेगा। और फुलफिल जब आप करेंगे तब ये आपको समझ में आएगा कि स्कोप कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बात आप लिखते हैं, ये बात आप लिख के अपने पास रखते हैं और ये डॉक्यूमेंट फाइनल डॉक्यूमेंट होता है आपकी तरफ से। अब सी पार्ट की अगर बात करें तो इसमें भी बड़ी अच्छी बात बोली है, to evaluate and assess mutually agreed customer food safety requirement. अब यहां पे केवल कस्टमर नहीं है, ये आपका कस्टमर है, म्यूचुअली अग्रीड कस्टमर है आपके। And to demonstrate conformity with them, आपको अब उनके साथ भी ये कंफर्मिटी रखनी है। मतलब कि आपको अपना जो सिस्टम है उसको एवेलुएट करना है, उसको एसेस करना है, उसको देखना है, किसके साथ में देखना है, अपने कस्टमर। अब ये आप समझिए कि आपके कस्टमर कौन-कौन हो सकते हैं। अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन है, आप एक कंपनी है, तो कंपनी के बिना ये कस्टमर कुछ नहीं है और कस्टमर के बिना ये कंपनी भी कुछ नहीं है। अब वो कस्टमर कौन-कौन से हैं, ये आपके स्टेक होल्डर हैं बेसिकली। होगी, पैकिंग मटेरियल की रिक्वायरमेंट होगी, आपको मशीन की रिक्वायरमेंट होगी, आपको लेबर की रिक्वायरमेंट होगी, आपको पेस्ट कंट्रोल सर्विस की रिक्वायरमेंट होगी, आपको हाइजीन की रिक्वायरमेंट होगी, साफ सफाई की रिक्वायरमेंट होगी, आपको ट्रांसपोर्टेशन की रिक्वायरमेंट होगी, आपको स्टोरेज की रिक्वायरमेंट होगी। तो ये जो सारी एक्टिविटी है ये आप कहीं हद तक खुद नहीं कर सकते हैं, इनमें आपको दूसरों की सहभागिता की आवश्यकता होगी और जब दूसरों की सहभागिता की आवश्यकता होगी तो उनको भी आपके सिस्टम को समझना पड़ेगा, क्योंकि जब उनके बिना आपका काम नहीं चलेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उनको एज ए एग्रीमेंट असाइन करना पड़ेगा। आपको अपने कुछ इश्यूज हैं वो उनको बताने पड़ेंगे और उनके इश्यूज को आपको समझना पड़ेगा। और जब आप इस पूरे सिस्टम को एसेस कर लेंगे तो जितने भी आपके म्यूचुअली एग्रीड कस्टमर हैं उनको आपकी FOOD SAFETY की रिक्वायरमेंट समझ में आएंगी। क्योंकि अगर मान लीजिए आप ट्रांसपोर्टेशन, अगर एक एग्जांपल लें ट्रांसपोर्टेशन का, तो ट्रांसपोर्टेशन के लिए आपको सीधी बात है एक लॉरी की आवश्यकता होगी। इससे क्या बोला कि मुझे लॉरी कवर्ड चाहिए, मतलब कंटेनर कवर्ड होना चाहिए, आइदर इसमें कम से कम दो तिरपाल ऊपर से कवर हो, मतलब ये ढका होना चाहिए। कस्टमर, म्यूचुअली एग्रीड कस्टमर क्या होता है, उसने, ट्रांसपोर्टर ने ये बात आपकी नहीं समझी और उसने आपको जो कंटेनर या लॉरी दी वो ओपन बॉडी दे दिया। आपका पर्पस डिफीट हो गया, आपकी FOOD SAFETY की जो रिक्वायरमेंट थी जो आप यहाँ पे बता रहे थे वो फुलफिल नहीं हो पाई। जब आपका पर्पस डिफीट हो गया तो इसी तरीके से आपका जो FOOD SAFETY का प्लान है वो वायोलेट हो गया। तो इंपॉर्टेंट किस बात की है, इंपॉर्टेंट है इस बात की कि आप ट्रांसपोर्टर की बात को समझें, उसको अपनी बातों को समझाएं और फिर इन रिक्वायरमेंट को फुलफिल कराएं।
Next, to effectively communicate food safety issues to interested parties. यहां पे भी ये टर्मिनोलॉजी फिर से ऐड हो गई, लगभग एक ही मीनिंग है, म्यूचुअली एग्रीड कस्टमर और interested parties within the food chain. तो बारी बारी से इसको समझते हैं पहले। अब यहां पे ये इकोसिस्टम वाली खाद्य श्रृंखला वा-, श्रृंखला वाली फूड चेन नहीं है। ये फूड चेन क्या है? फूड चेन बेसिकली एक सीक्वेंस है। ये क्या है? एक सीक्वेंस, कुछ स्टेजेस का। इसमें कुछ स्टेज हैं और वो स्टेज कैसी हैं? वो स्टेज है प्रोडक्शन, वो हो सकती है प्रोसेसिंग, वो डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है, वो स्टोरेज हो सकता है, और वो मटेरियल की हैंडलिंग भी हो सकता है, वो हैंडलिंग भी हो सकता है। तो ये जो स्टेजेस हैं, इन सब स्टेजेस में अगर आप देखें, सारी स्टेज बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब ये इंपॉर्टेंट है तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका प्रोडक्ट, मतलब प्राइमरी प्रोडक्ट से आप डायरेक्ट यहां से कहां तक जाएंगे? कंज्यूमर तक जाएंगे। तो अगर हम फूड चेन की बात करें तो क्रॉप मटेरियल, एक क्रॉप मटेरियल है, उसकी प्रोसेसिंग से लेके फाइनल कंज्यूमर तक। और पुरानी टर्मिनोलॉजी की बात करें तो फार्म टू फॉक, आपकी टेबल तक। और यहां एक स्टेप और आगे बढ़ जाइए, फार्म टू फॉक नहीं, अब ये फार्म टू कंज्यूम हो गया। मतलब जब तक कस्टमर, कंज्यूमर इसको कंज्यूम ना कर ले और आपके प्रोडक्ट को खाने के बाद वो 100% खुश रहे, उसको अच्छा लगे और वो बीमार ना पड़े, कहने का मतलब वो इंटेंडेड पर्पज आपका प्रोडक्ट सॉल्व करे। तो यहां तक की सीरीज आपको समझ के चलनी है। और इसने बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोली है, to effectively communicate food safety issues to interested parties within the food chain. मतलब इतनी बड़ी श्रृंखला है अब फूड चेन की। अब आप देख लीजिए कि प्राइमरी प्रोडक्ट के जो सीक्वेंस हैं, उन सीक्वेंसों से गुजरता हुआ आपका product, raw material, machine, packing material, उनकी मशीन, फिर processing, distribution, storage, handling, final consumer के पास तक जाएगा। तो उन सब चीजों में कोई भी इश्यूज नहीं आना चाहिए। और ये सारे के सारे आपको किसको बताने हैं?
ये आपको बताने इंटरेस्टेड पार्टीज को। और ये इंटरेस्टेड पार्टीज कौन सी हैं? यही हैं, ये ऊपर वाली इंटरेस्टेड पार्टीज हैं, आपके बेसिकली स्टेक होल्डर्स हैं, आपके वेंडर्स भी हैं। अब आप बात आती है कि आप इफेक्टिवली कम्युनिकेट कैसे करेंगे। कम्युनिकेशन के मॉड्यूल होते हैं अलग-अलग, तो आपको इफेक्टिवली कम्युनिकेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा? आपको इजी सिस्टम बनाना पड़ेगा। इजी सिस्टम बनाना पड़ेगा, आपको मेल, टेलीफोन डिस्कशन, ये सब उनमें लेने पड़ेंगे। आपको मीटिंग करनी पड़ेगी, कभी-कभी ट्रेनिंग मॉड्यूल भी रखना पड़ेगा, फिर आपको रिव्यू भी करना पड़ेगा और फिर फॉलो अप भी करना पड़ेगा। इस तरीके से आप अपनी बात को इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हो। जब आप इफेक्टिवली कम्युनिकेट करेंगे तो उसको भी बात अच्छी तरह समझ में आ जाएगी और इस प्रकार से आप इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर पाएंगे throughout the food chain. किसको कर पाएंगे? अपनी इंटरेस्टेड पार्टीज को। इंटरेस्टेड पार्टीज कौन-कौन सी हैं ये हमने आपको अभी बताया ही है। Next part, to ensure that the organization conforms to its stated food safety policy. ये किसी और को नहीं करना, ये आपको खुद करना है। ऑर्गेनाइजेशन ने पॉलिसी बनाई थी। क्यों बनाई थी पॉलिसी? क्योंकि उसको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातों को throughout the system, top to bottom, down the line propagate करना था, बताना था। अब पॉलिसी में कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब पॉलिसी बनाता है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है उसका कमिटमेंट, वो प्रतिबद्ध होता है, ये तो मुझे करना ही है। प्रतिबद्ध, प्रतिबद्धता, हर हाल में करना है, कैसे भी करना है। और जब कोई भी चीज हर हाल में करनी है, कैसे भी करनी है, तो मतलब कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ISO 22000 में इस बात को बताने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट चीजें, सेंटेंस लिखे गए हैं। ऐसे शब्दों में जहां जहां भी पॉलिसीज की बात होगी वहां पे उन्होंने शैल वर्ड का इस्तेमाल किया है। मतलब कि आपको करना ही है, साफ साफ लिखा है उन्होंने। तो जब कोई चीज करनी ही है तो उसके लिए कमिटमेंट भी स्ट्रांग होना चाहिए। अब कमिटमेंट स्ट्रांग कैसे होता है? अगर आप पॉलिसी बनाते हैं तो पॉलिसी बनाने के लिए क्या किया जाए कि वो डाउन the line अच्छी तरह समझ में आए। सबसे पहले तो ऑर्गेनाइजेशन ने पॉलिसी बनाई, तो पॉलिसी बनाने के बाद क्या किया भाई, उसको पढ़ो तो सही पहले, रीड पॉलिसी, पहले आप पॉलिसी को पढ़िए, पढ़ने के बाद अंडरस्टैंड करिए, समझिए उसको, दूसरों को भी अंडरस्टैंड कराइए, अंडरस्टूड हो जाइए, वो भी समझ गए, हम भी समझ गए। फिर क्या करिए, फिर एटलीस्ट आप उस पॉलिसी को विजिबल बनाइए। किसके लिए विजिबल बनाइए? किसके लिए विजिबल बनाइए? आपके टॉप मैनेजमेंट के लिए बनाइए विजिबल। उनको भी समझ में आए कि उन्होंने क्या कसम ली है, क्या प्रतिबद्धता दिखाई है उन्होंने। उसको फिर विजिबल बनाइए आपकी बाकी पूरी टीम के लिए, लेबर के लिए। और केवल विजिबल नहीं, उनको इजी अंडरस्टैंड करने के लिए लैंग्वेज भी अच्छी रखिए, मतलब उनको समझ में आनी चाहिए। लैंग्वेज लोकल लैंग्वेज हो सकती है कोई भी। तो इस तरह से आप डाउन the line उस बात को समझा पाएंगे। जब समझा पाएंगे तो लोग अवेयर होंगे इस बात के लिए कि आपने क्या पॉलिसी बनाई है। और जब लोग अवेयर हो जाएंगे तो उस बात की इंपॉर्टेंस को समझेंगे कि ये चीज कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब इंपॉर्टेंस को समझ जाएंगे तो केवल वो एक वाल पे हैंग की हुई एक फोटो नहीं लगेगी, उसका अपना एक पर्पस होगा और वो पर्पस उन सब लोगों को याद दिलाएगा कि हमने अपने कंज्यूमर के लिए क्या कमिटमेंट किया है। हमारा डेडिकेशन इसमें सबसे ज्यादा प्राथमिक है, सबसे ज्यादा आवश्यक है। होप आपको समझ में आ रहा होगा। और लास्ट में क्या बताना है, to demonstrate conformity to relevant interested parties. अब आपको इंटरेस्टेड पार्टीज को भी ये बात बतानी है। क्या बताना है कि भाई हमारा जो FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम है उसकी ये पॉलिसी है और उस पॉलिसी के हिसाब से हमको ये आवश्यक है।
अब क्या आवश्यक है? आपकी इंटरेस्टेड पार्टीज हो सकती हैं। सपोज कीजिए यहाँ पे एक उदाहरण लेते हैं, आपकी इंटरेस्टेड पार्टीज हैं पेस्ट कंट्रोल और एक इंटरेस्टेड पार्टी है लेबर, मतलब कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्टर। तो आपने पेस्ट कंट्रोल जो कि आपकी इंटरेस्टेड पार्टी उसको बताया कि हमको स्प्रे तो कराना है अपने ऑर्गेनाइजेशन में, कीट पतंगों के लिए स्प्रे तो कराना है, लेकिन उसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल ना हो, उसमें कोई ऐसी चीज ना हो जो हमारे प्रोडक्ट को नुकसान पहुंचाए। तो ये बात आपको किसको बतानी है? अपनी इंटरेस्टेड पार्टीज को। जब आप बताएँगे और आप उनको लिखित में देंगे, कम्युनिकेट करेंगे, सारे पार्ट्स का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, A B C D E F तक जितने भी डिस्कशन है उन सब बातों का इसमें इंपॉर्टेंस है। अगर जब आप उनको बताएँगे कि आपको स्प्रे करना है लेकिन कुछ डेजिग्नेटेड एरिया है उनमें नहीं करना है या इन पर्टिकुलर जगह पर नहीं करना, तो वो बात, वो प्लान उसको मालूम होना चाहिए। और वो मालूम कब होगा? जब आप उनको डेमोन्स्ट्रेट करेंगे, बताएँगे कि ये हमारी रिक्वायरमेंट है, आपको ऐसा करना है, आपको ऐसा समझना है। कुछ वो बातें अपनी भी बताएँगे, लेकिन आपको पहले अपनी बातें उनको शेयर करनी है, उनसे डिस्कस करना है। अब लेबर का अगर एग्जाम्पल लें, आपको बताना है कि मुझे इतनी इतनी लेबर की आवश्यकता है, लेकिन उनमें ये सोशल बिहेवियर हैबिट नहीं होनी चाहिए। मतलब आपकी पॉलिसी हो सकती है कि ये वॉच घड़ी ना पहने या ये रिंग ना पहने या इनकी जो दाढ़ी है, शेविंग है, वो बढ़ी हुई ना हो। तो ये रिक्वायरमेंट है आपकी, आप उनको शेयर करेंगे, आप उनको बताएँगे। इस तरीके से आप पूरे FOOD SAFETY मैनेजमेंट सिस्टम से पॉलिसी को लेते हुए इस बात की कंफर्मिटी के लिए इफेक्टिवली रिलेवेंट इंटरेस्टेड पार्टीज को बता पाएँगे और यहाँ से भी आप अपने स्कोप को फुलफिल कर रहे होंगे। और अब लास्ट में जो बात करते हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जो कि एक नोट दिया गया है आईएसओ 22000 में ही स्कोप में दिया गया है बेसिकली, वो क्या है कि आप all requirements of this document are generic and are intended to be applicable to all the organization in the food chain. मतलब ऐसा नहीं है कि ये सारी रिक्वायरमेंट कुछ खास है, ये जरूरी रिक्वायरमेंट है सारी जिनको कि आपको इम्प्लीमेंट करना है, सिस्टम में इम्प्लीमेंट करना है, और ये सभी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए हैं। इसमें कोई भी ऑर्गेनाइजेशन छोटा या बड़ा साइज के हिसाब से या फिर प्रोडक्ट के हिसाब से नहीं, ये सभी को इम्प्लीमेंट करने throughout the food chain.
एक बात और है कि organisation that are directly और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व, मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन में कुछ डायरेक्ट और कुछ इनडायरेक्ट इन्वॉल्व होने वाली चीज़ें हैं। ये उन सब के लिए भी है, ये उन सब के लिए भी है जो कस्टमर्स के लिए भी है और उन प्रोड्यूसर्स के लिए भी है जो कि इंग्रेडिएंट मैन्युफैक्चर करते हैं। तो मतलब ये आईएसओ का जो स्कोप दिया गया है ये हर एक सेक्टर को इन्वॉल्व करके बनाया है इन्होंने। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हैं, food services, catering service, transportation, storage, distribution और क्लीनिंग और डिसइंफेक्टेंट के केमिकल्स मैन्युफैक्चर करने वाले, पैकेजिंग मटेरियल और अदर फूड कॉन्टैक्ट मटेरियल। ये काफ़ी खास बात है इसमें। This document allow any organisation including small, less developed. ये एक बात समझने की है कि कुछ ऑर्गेनाइजेशन हो सकते हैं स्मॉल स्केल वाले हो सकते हैं, कुछ कम डेवलप्ड वाले हो सकते हैं, लेकिन उन सबको भी ये इम्प्लीमेंट करना है। कैसे करना है? आउटसोर्स एक्टिविटी भी करा सकते हैं, किसी से सजेशन ले सकते हैं और उन पैरामीटर्स को FOOD SAFTY मैनेजमेंट सिस्टम में इंक्लूड करना है। आप रिसोर्स अवेलेबल कराइए, अपने ऑर्गेनाइजेशन में इम्प्लीमेंट कीजिए और इस तरीके से आप स्कोप को अपने ऑर्गेनाइजेशन में अच्छी तरीके से ISO 22000 2018 वर्जन के लिए समझ गए होंगे। और अगली वाली सीरीज में सेकंड नंबर क्लॉज पे बात करेंगे। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।